नमस्कार, मैं हूं प्रदीप, आप thinQ360 देख रहे हैं। नागौर की जो सीट है वो पूरा गौर करवा रही है पहले चरण के लोकसभा चुनाव में। ज्योति मिर्धा यहां भाजपा की प्रत्याशी हैं और कांग्रेस ने गठबंधन किया है बोतल वाली पार्टी यानी कि आरएलपी से। हनुमान बेनिवाल और उनकी टीम, जिसमें अब महेंद्र चौधरी भी शामिल हुए, जबकि राइवलरी रही है दोनों की, कह रहे हैं इस बार बड़ी शिद्दत से और पूरा मायरा भरेंगे। हनुमान बेनिवाल ने भी कहा यह आखिरी मायरा होगा। मायरा क्या होता है आपको पता होगा कि खास करके नागौर में तो बड़ा फेमस है कि जाटों का मायरा बहुत फेमस रहा है। अभी काफी खबरें भी आई, इतने करोड़ का मायरा भरा, बहन के लिए भाई जो है उनके बच्चों के विवाह में जो जिस रस्म को अदा करते हैं, जिसमें वो, क्योंकि आ, हमारा जो सिस्टम रहा है जिसमें कौटुंबीय सिस्टम रहा है, चाहे जिसके ऊपर भारत का सिविल लॉ जो है वो डिसाइडेड है, जीमूतवाहन की टीका मिताक्षरा और दाय भाग पे, उसके अनुसार बेटी को संपत्ति में, पिता की संपत्ति में उस वक्त हिस्सा नहीं दिया हुआ था। तो जब बेटी के घर पे कोई काम है, कोई अवसर है, सुअवसर है या किसी भी तरह का अवसर है, तो उस अवसर पर भाई की ओर से आर्थिक और एक बड़ा सहयोग जो है वो किया जाता है। तो विवाह के अवसर पर भांजे या भांजी के विवाह के अवसर पर मामा जो भेंट लेके पहुंचते हैं उसे मायरा कहते हैं। लेकिन यहां चुनाव में मायरा भरना अलग अर्थ ले जा रहे हैं। उसी तरीके से गोविंद सिंह डोटासरा एक शब्द लाए, मोरिया बुला देना, तो बड़े राजस्थान में शब्द जोरदार चल रहे हैं। मोरिया बुलाने पे फिर जिक्र करेंगे, लेकिन मायरा भरने की बात है कि साहब ज्योति मिर्धा जो कि नागौर से 2009 में सांसद रही, फिर जो है वो दिल्ली मामला उनका जमा, चुनाव लड़ने यहां आती हैं वगैरह, तमाम तरह की डायलॉगबाजी हुई। लेकिन ज्योति मिर्धा का जब जब जिंदाबाद के नारे लगे तो उन्होंने कहा भाई तीन बार लगाए आपने, यानी कि वो तीन बार हारी थी। तो ये नागौर वाला मामला अलग तरीके से जाता है। हनुमान बेनिवाल का एक गुड लक कहें या इलेक्शन सोशल मैनेजमेंट कहें, पॉलिटिकल सोशल मैनेजमेंट कहें, कि वो अपने पक्ष में किसी न किसी राजपूत नेता को खड़ा पाते हैं। मसलन कि जब विधानसभा चुनाव लड़ते हैं, राजपूत वोट एक तरफ चले जाते हैं और हनुमान बेनिवाल जीत जाते हैं। इस बार भी गजेंद्र सिंह रसीदपुरा चुनाव लड़ रहे हैं। गजेंद्र सिंह रसीदपुरा का कहना है कि यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट रहे हैं, सक्रिय रहे हैं, लगातार टिकट मांगते रहे हैं, पार्टियों ने, राष्ट्रीय पार्टियों ने टिकट नहीं दिया। ऐसे में वो बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार बनके मैदान में हैं। अब यह है कि नागौर वाली सीट पे अगर राजपूत गजेंद्र सिंह रसीदपुरा की ओर जाते हैं, जो कि भाजपा तो यह मानती है कि राजपूत हमारा मूल वोट बैंक है, और राजसमंद से जिस तरीके से महिमा कुमारी को टिकट दिया है चित्तौड़ के पूर्व राज, मेवाड़ के पूर्व राज परिवार से, और महिमा कुमारी के पति फिलहाल विधायक भी हैं, तो भाजपा का यह मानना है कि पूरे राजस्थान में राजपूत वोट तो नहीं करेगा, जैसा कि विधानसभा चुनाव में जो अगर सर्वाधिक किसी एक जाति के एमएलए हैं तो वो राजपूत हैं बीजेपी में। और इधर देखें अपन की कांग्रेस में तो एक ही रह गया। और राजपूतों का जो संगठन है प्रताप फाउंडेशन, उसके संयोजक महावीर सिंह सरवड़ी कह भी चुके कि नब्बे प्रतिशत वोट हम बीजेपी की ओर करते हैं। लेकिन नागौर में अलग ट्विस्ट जाता है। दुर्ग सिंह जब खड़े होते हैं तो हनुमान बेनिवाल चुनाव जीत जाते हैं। नागौर में चुनाव की जो भाषा है, शब्दों का जो चयन है, उस पर कोई कंट्रोल नज़र नहीं आता। मसलन कि पहले लोग हनुमान बेनिवाल को ही कहते थे और उनकी एक हार्डकोर छवि शब्द चयन के कारण बनी, लेकिन बड़ी लाइन खींच दी उनके पास में रिछपाल मिर्धा ने। रिछपाल मिर्धा के डायलॉग के लिए लोग लोग सर्च कर रहे हैं, गूगल में ट्रेंड करता है उनका कि भाई सर्च ट्रेंड में आता है कि आज रिछपाल जी क्या बोले। वो ठेठ देहाती मारवाड़ी अंदाज में बोलते हैं और लोग उनको सुन रहे हैं सब जगह। तो अब ये जो शब्दों का चयन है, इसको लेके ज़रूर जो है वो कई नेता आपत्ति जता चुके कि महिला प्रत्याशी उनके सामने शब्द जो है वो इस तरीके के नहीं होने चाहिए। बात ठीक भी है। और सार्वजनिक तो क्यों ही हो, आप बंद कमरे में किसी तरह के शब्दों का इस्तेमाल करें। लेकिन यह जो शब्द है, यह पहली बार हनुमान बेनिवाल ही कह रहे हैं। यह बात कहना भी ठीक नहीं है, क्योंकि रिछपाल मिर्धा तो उनसे पहले भी विधायक रहे हैं। बाबा नाथूराम मिर्धा के वक्त भी इसी तरह की भाषा यहाँ सार्वजनिक रूप से चुनाव में इस्तेमाल हुई है। अब चूँकि अगर आप इसको अपशब्द के तौर पे भी रख नहीं सकते, क्योंकि आपने राजस्थानी को तो मान्यता ही नहीं दे रखी, तो चुनाव आयोग भी इन शब्दों को किस तरीके से तोलेगा? भी आप उस जिसको भाषा ही नहीं मानते लेजिस्लेटिव रूप से, तो खैर वो भाषा वाली बात अलग है, लेकिन कुल मिला के जो मायड़ भाषा है, मातृभाषा है, वोट तो सारे नेता उसी में मांग रहे हैं। वोट मांगने के बाद ज़रूर मातृभाषा मायड़ से बदल जाते हैं, ये अलग बात है। लेकिन नागौर वाली सीट पे यह जो शब्दों के चयन की जो पराकाष्ठा रही है, ये पहले से तय है, नाथुराम मिर्धा के वक्त से भी। और हार्डकोरनेस जो है ना, वो भी नागौर की पहचान है। कास्ट बेस्ड हार्डकोरनेस, चाहे वो आ, किसी भी जाति का प्रभाव जब रहा है तो कास्ट बेस्ड हार्डकोरनेस यहाँ पे रही है, इसलिए दूसरी जातियाँ हैं वो डिसाइडिंग फैक्टर हो गई। मसलन कि makarana में राजपूत मुसलमान को जिताते हैं। कर्नल केसरी वाला जो आजकल लिबरल हो रहे हैं, उनका फोटो आया है जगदीप धनखड़ के साथ, संवैधानिक पद पे हैं कर्नल केसरी, आरपीएससी के मेंबर हैं। उसके अलावा जो ये आप ये देखिए दूसरी जगह, तो यह लाडनू, parbatsar और ये जो सीटें हैं खास करके, तो यहाँ एक चूँकि yunus khan बागी हुए, अगर yunus khan को बीजेपी टिकट देती तो फिर मुस्लिम राजपूत गठबंधन बनने की संभावना वहाँ थी। लेकिन भाजपा ने तय कर रखा था, yunus khan जो पिछला चुनाव में याद करूँ 2019 वाला, तो उसमें yunus khan का 40वां स्थान, 40वें पे नंबर था उनका स्टार प्रचारक में लोकसभा चुनाव में। और इस बार तो वो विधायक भी नहीं बने, विधायक का टिकट भी नहीं था उनका। स्टार प्रचारकों में वसुंधरा राजे भी है, बड़ी बात है, और एकमात्र विधायक बाबा बालकनाथ भी है। तो भाजपा की ओर से तो तय है कि धर्म और ये वो, लेकिन नागौर में ये इशू नहीं चलता। नागौर में चलती है जाति, यहाँ जाति वाला मामला चलता है। तो हार्डकोरनेस की अपन बात कर रहे थे कि नाथुराम मिर्धा के समय में जो हार्डकोरनेस थी, मिर्धा, मदेरना, जोधपुर के अंदर ये जो फैमिलीज थी, जो पुराने परिवार, जिस तरीके से बॉलीवुड में यश चोपड़ा फैमिली या खान्स होते हैं, उसी तरीके से इलाके में जो फैमिलीज वाली पॉलिटिक्स थी, उसको खत्म करने का काम जब हनुमान बेनिवाल ने किया तो दूसरी जातियां उनके साथ जुड़ी, मसलन की राजपूत भी जुड़े और चुनाव जीतते गए। लेकिन अब नागौर में जो ये तीसरा एंगल जो निकल रहा है बसपा वाला, अगर ये है वोट बैंक एक तरफ चला जाता है और मार्जिनल ही चला जाता है, तो फिर यहाँ अलग तरह की पॉलिटिक्स देखने को मिलेगी। और कहा जाए तो मायरा भी भर सकता है कोई, और अगर मान लीजिए मायरा नहीं भरा तो फिर हनुमान में बेनीवाल जो है वो एक बार फिर से संसद पहुँचने से चूकेंगे। लेकिन क्या रहेगा ये जनता तय करेगी। पहले चरण में ही चुनाव है नागौर में। नागौर में जो जिनसे दुश्मनी थी, खास करके harendra mirdha के खिलाफ उपचुनाव लड़ा था नारायण बेनीवाल ने जब हनुमान बेनिवाल संसद गए थे, कांग्रेस के नेता, खास करके हनुमान बेनिवाल ने तब प्रत्याशी उतारा जब हबीबुर रहमान चुनाव हारे, उनका प्रत्याशी मार्जिनल वोट बैंक ले गया था। हनुमान बेनिवाल का प्रत्याशी मार्जिनल वोट बैंक वहाँ ले गया था जहाँ पिछली बार जाकिर हुसैन गैसावत हार गए थे। हनुमान बेनिवाल के जो मतलब कुल मिला के सबसे महेंद्र चौधरी से पंगा रहा है, मर्डर के मुकदमे मुकदमे में, ये लोग क्या वाकई में मौजूदा शरीर साथ हैं या मन से वोट भी डाइवर्ट करवाएँगे? क्योंकि सत्ता में नहीं है इसलिए पावर का भी फर्क पड़ता है। परंतु नागौर पे अब जो है वो बिल्कुल आसान चीजें नजर नहीं आ रही कि वहाँ जो टक्कर है उसके अंदर कई तरह के ट्विस्ट हैं, और उन ट्विस्ट में ज्योति मिर्धा जो कि कांग्रेस का दामन छोड़ के भाजपा में विधायक का चुनाव लड़ी, उसके बाद अब सांसद के लिए एक बार फिर से मैदान में है लगातार 2009, 14, 19। और हनुमान बेनिवाल जो पिछली बार एनडीए की ओर से थे, इस बार यूपीए की ओर से थे, वो इधर से थे, वो इधर से थे। अब एंगल बदल के आमने सामने है, देखना है पाला बदला है। जिसी तरीके से कबड्डी के खेल के अंदर आपका जो आधा समय इस पाले से होता है, आधा उस पाले से, तो यहाँ यही त, इसी तरीके का बैटल है। किसी भी तरह का खेल हो, फुटबॉल हो, हॉकी हो, गोल्फ हो, तो यह पाला बदलने वाली बात है। पाला बदल के दोनों ही मैदान में है। और तीसरा प्रत्याशी किसके वोट ले जाएगा? अगर वो बहुजन समाज पार्टी से होने के नाते अगर जो अनुसूचित जाति की विचारधारा के वोट ले जाता है तो फिर नुकसान सीधा सीधा कांग्रेस का होगा, यानी कि यूपीए हनुमान बेनिवाल का होगा। और क्योंकि उनके पाली लोकसभा क्षेत्र के एक बड़े नेता जो है पुखराज गर्ग भाजपा में चले गए, हालांकि यहां से दो विधायक इस जिले से थे तो उनमें से एक एससी से ही थे, तो आजाद समाज पार्टी से उनका गठबंधन, पहले जो कांशीराम वाली आजाद समाज पार्टी जिसमें चंद्रशेखर रावण के साथ गठबंधन किया, तो एससी वोट बैंक क्या हनुमान बेनिवाल के साथ रहेगा या अपनी विचारधारा बसपा में जाएगा? राजपूत वोट बैंक क्या राजपूत प्रत्याशी की ओर जाएंगे या दो जाट प्रत्याशियों में से एक को चुनेंगे, ये देखने वाली बात होगी। और नागौर का परिणाम तय करेंगे यही समीकरण कि नागौर में किस तरीके से चुनाव को जमा जमेगा और किस तरीके से चार जून को परिणाम आएगा, पब्लिक तय करेगी। आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें।